हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करते हैं KYC CROWD क्या है, KYC CROWD किस तरीके से करना है। फ्रेंड्स, आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने मेरे पास कमेंट किया है, सर KYC CROWD क्या है, KYC CROWD क्या है, किस तरीके से APPLY करना है, ठीक है ना, और KYC Verifier के लिए हमको किस तरीके से APPLY करना है। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को इसी बारे में पूरा डिटेल समझाऊंगा। तो आप लोग को वीडियो पूरा देखना है, कहीं पे भी स्किप नहीं करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, एक्चुअली क्या है, कुछ लोगों का KYC हो चुका है, ठीक है, जिनका स्कोर 300 प्लस है उनका KYC कंप्लीट हो चुका होगा, और उसमें से भी बहुत सारे लोग हैं जिनका क्या KYC नहीं किया गया है। आपको केवल 3 टाइम्स मिलेगा KYC करने के लिए। अगर आपने उस 3 टाइम्स में KYC कंप्लीट नहीं किया timestope में, तब आपको KYC CROWD करना पड़ेगा। KYC CROWD क्या है, देखिए इसमें क्या है, 18 मार्च से, मतलब आज से, ठीक है ना, हो सकता है बहुत सारे लोगों में से, आप लोगों में से KYC का जो है ऑप्शन आ गया होगा, नहीं आएगा, आया है तो हो सकता है अभी जो है 24 या फिर 48 आवर बाद आ जाएगा। तो इसमें होगा क्या, व्हाट इज KYC CROWD। देखिए, if KYC unable to process due to different form of identification for each country, only the same nationality verifier will handle this. देखिए इसमें क्या है, अगर KYC आपका किसी कारणवश से नहीं हो पा रहा है, तब उसी देश का Verifier जो होगा वो इसको हैंडल करेगा। If the KYC verification fail more than 3 times, your ID document will be uploaded to KYC CROWD. मतलब होगा क्या, आपका जो ये ID document है ये KYC CROWD में आपका अपलोड कर दिया जा-, जाएगा। Then 10 verifier in the same country with you will have your information. मतलब कि 10 Verifier होंगे, ठीक है, आपके ही कंट्री के होंगे, वो आपकी पूरी इंफॉर्मेशन को देखेंगे। So when you submit your ID up document, remember to cover the ID number. देखिए जब आप जो है सबमिट करेंगे तो आपको अपना आईडी, ठीक है, उसको आपको छिपा देना है। This is only possible, this is only possible if the ID, face and date of birth match. If you receive agree assessment from 7 by 10 verifier. देखिए अगर 10 में से 7 Verifier अगर आपको कहते हैं कि हाँ आप लेजिट हैं, ठीक है, तब आपकी जो है KYC सक्सेसफुली पास हो जाएगी और verification आपका कंप्लीट माना जाएगा। अब ये Verifier क्या होते हैं, देखो Verifier वो होते हैं users have over 300 attendance point, वो, वो सभी जो है यूजर्स जिनका 300 अटेंडेंस पॉइंट, ठीक है, है, उनको हम Verifier मान सकते हैं। User already completed the KYC verification, और वो सभी Verifier माने जाएंगे जिनका KYC कंप्लीट हो चुका है।
And pass the KYC recheck successfully. User apply for verifier and agree to the verifier term and condition. और आप जो है Verifier के लिए मतलब APPLY किए होंगे and agree verifier term and condition को अगर आपने एग्री किया होगा। User already verified phone number and email, ये और इसमें बोला है कि यूजर का जो है पहले से ही फ़ोन नंबर और ईमेल वेरीफाई होना चाहिए। अब देखिए, अब जो लोग Verifier बनेंगे उनका कुछ बेनिफिट होगा। पहला बेनिफिट क्या है, every time you inspect one person, every time मतलब कि केवल आप एक समय में एक ही पर्सन को इंस्पेक्ट करेंगे, you will get twenty four times, आपको twenty four time, time stamp जो आपको टाइम कॉइन है आपको 24 टाइम मिलेगा एक लोग को इंस्पेक्शन करने में। Additional benefit may be granted in the क्या future depending on the number of user inspected, और आपको फ्यूचर में कुछ और भी बेनिफिट मिल सकता है। अब देखिए Verifier का डिस्क्वालिफिकेशन क्या है, If the result is statistically different from other verifier produce a result out of normal distribution. अगर जो दूसरे जो वेरीफायर्स हैं उन Verifier के हिसाब से अगर आपका जो है verification जो है गलत पाया जाता है तब आपका Verifier जो है डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। अगर आपने KYC गलत किया, फॉल्स KYC किया इंस्पेक्शन, तब भी आपका Verifier गलत हो जाएगा। All previously acquired KYC crowd reward will be recovered during the stopping process and the granted benefit will be deprived and future verifier application will not be allowed. अगर आपने Verifier करने में फॉल्स KYC किया तो हो सकता है आपका अकाउंट भी सस्पेंड कर दिया जाए। अब KYC Rechecker क्या होता है, all users will perform KYC rechecker. KYC rechecker is time stop staff. जो KYC आपका रिचेकर है ये टाइम स्टाफ का स्टेप ही होगा, एक आपका स्टाफ होगा जो कि टाइम स्टाफ का ही, ठीक है, स्टाफ रहेगा, ठीक है, जो KYC Rechecker रहेगा। It can be verifier who already sign up personal information protection contract with timestope and verify must have a clear identity. KYC verification information will be sent to five rechecker. देखिए जो आपका KYC का verification होगा इंफॉर्मेशन, ये 5 रिचेकर चेक कर, चेक करेंगे उसको। रीचेकिंग कंप्लीट होने के बाद if it is approved by 3 out of 5, अगर 5 रिचेकर में से 3 ने अगर क्या इसको अप्रूव कर दिया, every time inspection one person the rechecker will get 24, मतलब कि एक रिचेकर जो है 24 टाइम पाएगा एक लोग को इंस्पेक्शन करने में। अब कास्ट क्या है, user who apply for KYC crowd, अब जो लोग KYC CROWD को APPLY करेंगे बिल पे 300 टाइम, मतलब आपको 300 टाइम स्टाफ देना पड़ेगा by returning 300 times for the first time stopping. 240 time will be paid for 10 verifier, उसमें से 240 जो टाइम स्टॉप रहेगा 10 Verifier को दे दिया जाएगा। And the remaining 60 times will be paid for those failed KYC verification, ठीक है ना, और उसके लिए जो KYC आपका फेल हुआ है उसको दे दिया जाएगा।
All user except those who pass KYC crowd verifier and timestope team are the subject to KYC recheck and the user will pay 150 times at the inspection fees. और इसलिए 150 इंस्पेक्शन फीस के रूप में दिया जाएगा। अब KYC rechecker क्या होते हैं? KYC rechecker is applied for all user who have pass the KYC verification. KYC rechecker आपके वो होते हैं जो सक्सेसफुली जो है KYC को पास कर चुके होते हैं। KYC rechecker is a member of timestamp internal team. Timestamp का इंटरनल टीम मेंबर ही होगा कोई rechecker. It can be verifier who already sign a personal information protection contract with timestamp cooperation. KYC verification information will be send to five rechecker. जो KYC verification होगा ये पांच रीचेकर के पास भेज जाएगा। And the rechecking is complete if it is approved by three out of five rechecker. Every time you recheck one person you will get twenty four times. देखिए अब इसमें क्या है, कुछ इसमें जो है सावधानी भी बरतनी है जब आपको KYC क्राउड करना है। पहले क्या है कंडीशन इसमें, user must hide the serial number of their passport, national ID card and DL licence. देखिए एक्चुअली क्या है, जब आप KYC क्राउड के लिए करेंगे, आप अगर आधार कार्ड कुछ आधार कार्ड अगर आप डालते हैं तो आधार कार्ड नंबर आपको अपना छुपा देना है। And driving licence, DL licence do not cover the serial number by electronic form. Photo use for KYC crowd must clearly show the whole document and the outside background. जो आप फोटो कर रहे हो फोटो क्लियरली शो होनी चाहिए। Unless all content on the ID document is क्या visual, the process will fail. The user apply for KYC crowd will pay three hundred time, मतलब आपको 300 टाइम कॉइन जो है पे करना पड़ेगा। उसमें से 240 time is paid for 10 verifier. 240 जो टाइम होगा 10 Verifier इसको दे दिए जाएंगे और 60 टाइम जो है एक री क्या वेरिफिकेशन के लिए मतलब आपको दिए जाएंगे। In case of KYC recheck, timestop protect the strictly adhere to personal information under the responsibility of timestop. मतलब आपकी जो KYC जब होगी तो आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन को सेव रखा जाएगा। When KYC crowd is completed, you are marked KYC complete and no need to apply for recheck. और आप जो है दोबारा रीचेक के लिए APPLY नहीं कर सकते हैं। तो thank you friend, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा टेलीग्राम चैनल है techyutm के, मैं आपको लिंक नीचे दे दूंगा। और हाँ, कुछ लोग बोल रहे हैं सर KYC verify किस लिए, किस तरीके से हम लोग APPLY करें, तो आपको यहाँ पे जाना है, ठीक है, टीम में जाना है आपको। टीम में आप जाइए, यहाँ पे देखिए दिख रहा होगा इंटरनल टीम और एक्सटर्नल टीम। आपको यहाँ इंटरनल टीम आपको जाना है। ये देखिए ये सब जो है इंटरनल टीम मेंबर्स हैं, ठीक है ना। आपको भी देखिए यहाँ पे जाना है, ज्वाइन आवर टीम करना है। ज्वाइन आवर टीम करने के बाद आपको यहाँ पे इंटरनल आएगा, एक डॉक्यूमेंट फॉर्म होगा, उस फॉर्म को मैंने फिलअप कर दिया, इसलिए हमको शो नहीं होगा। लेकिन आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे आपको जो, जो है शो करेगा। देखिए हमने यहाँ कर दिया है यू हैव ऑलरेडी रिस्पॉन्ड, मैंने ऑलरेडी जो है इसको फिलअप कर दिया है, इसलिए ये फॉर्म नहीं खुल रहा है। ये फॉर्म जो है अगर आप लोगों ने नहीं किया है तो आप यहाँ से इंटरनल टीम में कर सकते हैं और आप इसको जो है एज ए Verifier के रूप में वर्क कर सकते हैं अगर आप APPLY करेंगे तो। थैंक यू फ्रेंड, इस वीडियो में इतना ही। अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल की घंटी को दबा लीजिए। जैसे ही मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो थैंक यू फ्रेंड, इस वीडियो में इतना ही।